नमस्कार, मैं हूं तनवीर खान, आप देख रहे हैं vindhya samachar. मैहर की राजनीति एक अलग ही स्तर से चल रही है और मैहर के विकास के लिए हर नेता, हर नौजवान अपने अलग अंदाज से और अलग अपनी पेशकश कर रहा है, अपने वक्तव्य अलग अलग तरीके से रख रहा है। उसी कार्यक्रम में हम सांसद प्रतिनिधि हैं विश्वनाथ तिवारी जी, उनसे मुलाकात करेंगे, उनसे पूछेंगे कि मैहर के विकास के लिए क्या रणनीति बनाई जाएगी और क्या बेहतर प्रस्तुत किया जा सकता है जिससे मैहर का विकास हो सके। तिवारी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका vindhya samachar में। जानना चाहेंगे कि मैहर के विकास के लिए क्या सबसे बेहतर हो सकता है जो रिप्रेजेंट किया जा सके।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, मैहर क्षेत्र में विकास के तमाम काम हुए हैं। मैं समझता हूं कि जब से मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई तभी से मैहर का कुछ नक्शा बदला हुआ आपको नज़र आएगा। चाहे आप गांव की बात ले लें, चाहे आप शहरों की बात ले लें, चाहे आप भवनों का निर्माण ले लें, चाहे आप सड़कों का निर्माण ले लें, किसी भी तरह के निर्माण कार्य जो आवश्यक हैं वो विगत वर्षों में मैहर में हुए हैं। उनमें एक ओवरब्रिज का काम है, आप देख रहे हैं, बाईपास भी करीब करीब पूरा हो गया है मैहर का। और सबसे बड़ी बात, मैहर में उद्योग, अब इतना ज़रूर है कि अभी इन उद्योगों का लाभ जो यहाँ के स्थानीय बेरोजगारों को मिलना चाहिए वो हम उस स्तर पर नहीं दिला पा रहे हैं। यहाँ पर वास्तव में जब ये कारखाने लगे थे तो ये था कि 80 प्रतिशत बेरोजगार स्थानीय होगा, लेकिन अभी वो मात्रा इस क्षेत्र की नहीं है। उसके लिए कुछ हमारे जनप्रतिनिधि दोषी हैं। अब आप ये समझ लें कि यूपी और बिहार का भी रहने वाला अगर कोई आया है तो हमारे यहाँ के लोगों ने लिख करके दिया है कि ये मैहर के पुश्तैनी निवासी हैं, और उन्होंने फट से अपना एक निवास प्रमाण पत्र बना करके मैहर का बन करके और इन उद्योगों में रोजगार प्राप्त कर लिया। तो इसके लिए तो कहीं ना कहीं हम भी दोषी हैं या हमारे जनप्रतिनिधि दोषी हैं।
तो ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए, ऐसे लोगों को क्या आ, साथ देना चाहिए, ऐसे जनप्रतिनिधियों के साथ में खड़े होना चाहिए जो उनके साथ द्वेष कर रहे हैं?
देखिए, जनप्रतिनिधियों का तो बड़ा बुरा हाल है भाई, अब क्या बता दें हम। आप देख रहे हैं जनता किधर जा रही है। आज जनप्रतिनिधि यदि भ्रष्टाचार से मुक्त हो जाए तो मैं समझता हूं कि नीचे का भ्रष्टाचार अपने आप समाप्त हो जाएगा। मोदी जी ने भ्रष्टाचार में कसावट लाने के लिए ग्राम पंचायतों के जितने प्रकार के भुगतान थे सभी को बैंक से कर दिया कि कोई भी भुगतान मजदूर का आ, बैंक से होगा। लेकिन अब पंचायतें क्या करती हैं, मशीनों से काम करा लेती हैं, मजदूरों को ले जाकर के पैसा निकलवा लेती हैं और ले लेती हैं। अब इसके लिए मोदी जी क्या करेंगे बताइए आप। अगर हम स्वयं ये नहीं समझ रहे कि हम अपना हक दूसरे को दे रहे हैं, तो क्या करें?
कहीं ना कहीं लोगों को भी जागरूक होना पड़ेगा ना इस बात को लेकर।
लोगों को जागरूक होना पड़ेगा, लोगों को जागरूक होना पड़ेगा। साहब मैं बता रहा हूँ कि अभी ये लगभग साल डेढ़ साल जो कांग्रेस की गवर्नमेंट रही, इस दौरान जितनी भी हमारे हरिजन आदिवासी भाइयों की पंचायतें हैं, वहाँ जहाँ महिला सरपंच हैं, वहाँ पर स्थिति ये है कि जो उनका पैरोकार है वो अपने नाम से पंचायत से ऑर्डर ले ले रहा है, वही अपने नाम से गिट्टी सप्लाई कर रहा है, अपने नाम से रेता सप्लाई कर रहा है, अपने नाम से लोहे की सप्लाई कर रहा है। और इसकी शिकायत अगर हो तो ऊपर बैठा हुआ अधिकारी केवल कमीशन लेकर के उसको ठंडे बस्ते में, यहाँ तक कि आ, कुछ पंचायतों में मृतक व्यक्तियों के नाम के मस्टर रोल हैं और इसकी शिकायतें जनपद पंचायत में हैं।
चूँकि पंद्रह साल का बीजेपी की सरकार रही है, उसके बाद भी सारी चीज़ें आ रही है, सिर्फ कांग्रेस की सरकार में चौदह चौदह महीने में आई हैं क्या?
भ्रष्टाचार तो ज़्यादा बढ़ा है। देखिए इस दौरान जो है, जो मैं पंचायतों की बात कर रहा हूँ, ये 12-15 महीने की सरकार में ज़्यादा बढ़ा। उसमें कहीं ना कहीं हमारे जनप्रतिनिधि भी दोषी हैं, जो हम ऐसे अधिकारियों को संरक्षण प्रदान कर रहे हैं यहाँ मैहर में। ऐसे अधिकारियों को तुरंत यहाँ से बाहर जाना चाहिए। हमारे ज़िले में तीन तीन चार चार आईएएस बैठे हुए हैं, लेकिन उनके नीचे इतना ज़बरदस्त भ्रष्टाचार फल फूल रहा है, तो बताइए अब ईमानदारी की उम्मीद किससे करें।
क्योंकि अभी कलेक्टर अजय कटेसरिया द्वारा आ, आ, बड़ा कड़ा कड़ा रुख अपनाया गया है, जिसके बाद से जो है अभी सम, मैहर या satna ज़िले में आ, जो भूमाफिया हैं उन पे उनके जो है हाथ पांव फूले हुए हैं, क्या कहेंगे उनके बारे में?
देखिए मैं कहता हूं कि एक चीज़ अगर हो जाए, अतिक्रमण बढ़ा, ठीक, अगर ये हो जाए कि किस कर्मचारी किस अधिकारी के कार्यकाल में अतिक्रमण बढ़ा और उसे दंडित करने का अगर प्रावधान बन जाए, तो मैं समझता हूं अतिक्रमण नहीं होगा।
भूमाफिया क्यों बढ़ा? अधिकारियों, कर्मचारियों ने ही भूमाफिया को बढ़ाया, तो उनके विरुद्ध कार्यवाही नहीं होती। जिन अधिकारियों ने शासकीय भूमि को किसी को पट्टे में दे दिया, जबरन फर्जी पट्टे बना दिया, उनके विरुद्ध आज तक बताइए किसके खिलाफ कार्रवाई हुई?
बहुत सारे ऐसे जनप्रतिनिधि हैं जो पार्टियों में रहकर भी जो है भूमाफिया का काम कर रहे हैं, ज़मीन का काम कर रहे हैं, उन पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, ये तो वो किसी एक दल में नहीं है भाई साहब, वो तो परिस्थिति के अनुसार उनको हमारे दल का या कि कांग्रेस का या कि सपा का या कि बसपा का मत कहिए, इन सब धंधों में लगे हुए जो मैहर में भूमाफिया का काम करते हैं या कि लाइम स्टोन का काम करते हैं, गिट्टी पत्थर का काम करते हैं, मुरुम का काम करते हैं, वो किसी एक दल में नहीं है, वो तो सरकार के साथ हैं। उनको आप सरकार के साथ कहें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा।
तो बहुत सारे लोग जो हैं मैहर में अवैध उत्खनन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, अवैध क्रेशर संचालक हैं वो बहुत सारे बढ़ रहे हैं, उन पर कार्रवाई नहीं हो रही, चूँकि आपकी सरकार है, क्या कर पाएंगे उस पर?
इसलिए नहीं कार्रवाई हो रही कि अब वो हमारी सरकार में है और सरकार चेंज हो जाती है तो दूसरी सरकार में चले जाते हैं जिसकी सरकार होती है। उनको तो अपना धंधा व्यापार करने से मतलब वो किसी दल के नहीं है। उनको अगर हम ये कह दें कि वो कांग्रेस के हैं कि भाजपा के हैं, मैं कहता हूँ आप ये बताएं, मैहर में विपक्ष, मैं तो सत्ता दल का हूँ, विधायक हमारी सत्ता दल के हैं, अगर विपक्ष को ले लें तो विपक्ष की एक आवाज़ आप बताइए कि सत्ता दल के खिलाफ या कि भ्रष्टाचार के खिलाफ विपक्ष क्या कर रहा है। इसलिए कि स्वयं वो इस तरह के धंधे में लिप्त हैं सारे नेता कांग्रेस के, कि वो दूसरे को भ्रष्टाचारी कह ही नहीं सकते, दूसरे के ऊपर भ्रष्टाचार का लांछन लगा ही नहीं सकते।
और एक चीज़ ये कि मैहर क्षेत्र के जो रोडों का निर्माण हो रहा है, फोर लाइन में जोड़ रहे हैं या और ऐसी रोडें बन रही हैं जिससे लोगों को लोगों को सुविधा मुहैया हो सके, लेकिन वहाँ किसानों की ज़मीन फंसी हुई, आज तक मुआवजा नहीं मिला है, उस पर क्या कहेंगे आप?
उसके लिए तो मैं स्वयं एक जगह लड़ाई लड़ रहा हूँ। एक भदनपुर भटूरा मार्ग है जिसको किसानों ने अपने काम के लिए पंद्रह फीट का एक सड़क बनाया था, उससे वो अपना गुजर बसर करते थे। उसमें फिर एक प्राइवेट बस चलने लगी। इसके बाद पिछले वर्ष दिसंबर में, नवंबर में उस रोड का नवीनीकरण स्वीकृत हुआ, रिन्यूअल। रिन्यूअल का मतलब होता है कि जितनी वो सड़क बनी हुई है या कि वो बिल्डिंग जितनी बनी हुई है उसी में काम करना है। लेकिन वहाँ की स्थिति ये है कि साठ फीट चौड़ी सड़क किसानों के खेत में बनाई जा रही है। मैं उन किसानों की लड़ाई को लड़ रहा हूँ।
खसरे में कहीं भी सड़क दर्ज नहीं है, नक्शे में कहीं नक्शा तरमीम नहीं है सड़क के नाम का। पर जब वहाँ के किसानों ने मुकदमा चला दिया तो मुकदमा चलने के तीन महीने बाद और उनके खेत में सड़क लिख लिख दी गई। कल पंद्रह फीट की सड़क थी, आज साठ फीट की बना रहे हो आप, कल 120 फीट की सड़क बनाएंगे आप। हमने बड़े नेताओं से बात किया, वो बोलते हैं उसमें मुआवजा का प्रावधान ही नहीं। तो हमने कहा मुआवजा का प्रावधान करिए, कौन करेगा मुआवजे का प्रावधान? किसान की ज़मीन फ्री में लेकर के आप सड़क सड़क बनाना चाहते हैं, कल फोर लाइन निकालेंगे तो वो किसान को तो आपने भूमिहीन बना दिया।
यदि अगर आप अपने सरकार से ही न्याय नहीं दिल पा पा रहे हैं किसानों को, तो यदि अगर विपक्ष कल सत्ता में बैठ जाएगा तो उसके लिए क्या कर पाएंगे आप?
नहीं, हम उनसे भी लड़ेंगे और इनसे भी लड़ेंगे। देखिए, हम तो सत्य के लिए लड़ने के लिए, चाहे हमारी सरकार हो चाहे किसी की भी हो। अभी और एक नया सड़क का मामला धनवाही से कारी तलाई का आया है, इसी तरह का। वहाँ भी किसानों की ज़मीन से सड़क बनाने का काम चल रहा है, वहाँ भी हम लड़ेंगे। किसानों को उनकी भूमि का मुआवजा मिलना चाहिए, उ, उनका हक है, उनका अधिकार है।
चूँकि आपके गांव में भी एक महिला के द्वारा आप आरोप लगाया गया कि आपने उनकी ज़मीन जो है कब्ज़े में ले ली है, हाँ? पैसा नहीं दिया गया है, उस पर क्या कहेंगे?
उसमें देखिए, वो एक क्या है, एक बुट्टी बाई बेवा थी, हमारे घर के सामने रहती थी, उसके दो बेटियां थीं। वो यहाँ से अपनी जब छोटी बेटी नरवार वाली ने उसकी मदद नहीं की तो वो दो वर्ष पहले अपना घर द्वार छोड़ करके बड़ी बेटी के पास ऊंचेहरा चली गई। ऊंचेहरा जब चली गई तो वहाँ से उसकी जो भी थोड़ी बहुत ज़मीन थी यहाँ, उसको बेच दिया एक प्रजापति को। इसके बाद मेरे घर के सामने भी उसकी चौंतीस साढ़े साढ़े तीन बिस्वा ज़मीन थी, उसने बेचना शुरू किया। मैंने कहा अपने पास अपने परिवार वालों को दे दो, जाति वालों को दे दो और किसी को दे दो भाई, मुझको आवश्यकता नहीं है। लेकिन उसने कहा नहीं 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 बिक रही, आप ले लो। हमने पैसा दिया है उसको, भूमि स्वामी को, और भूमि स्वामी से हमने जरिए रजिस्ट्री खरीदा है, उसका दाखिल खारिज कराया है। लड़की माँ से लड़ने के लिए हकदार है, हमसे लड़ने के लिए हकदार थोड़ी है। लड़की अपने माँ से हिस्सा मांग सकती है, या कि जब बारसाना नामांतरण हुआ उस वक्त उसका नाम उसमें होना चाहिए था। लड़की केवल हक लेने के लिए थोड़ी है, लड़की सेवा करने के लिए भी है ना, कि माता पिता की सेवा करे और उनके उनकी मृत्यु के पश्चात उसकी प्रॉपर्टी में हक ले।
और एक सवाल ये भी था कि जब से आप भदनपुर भटूरा मार्ग की आवाज़ उठा रहे हैं, उनमें कुछ लोगों का कहना था कि आप सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए कर रहे हैं, यदि अगर आपको काम वहाँ मिल जाएगा या वहाँ आपके कुछ गाड़ियाँ लग जाएंगी तब आप उस मामले से दूर हो जाएंगे।
अपने पास कोई गाड़ी नहीं है भाईजान, एक चीज़ है, देखिए, मैं 45 वर्ष से इस मैहर क्षेत्र में काम कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं उन्नीस सौ नवासी नब्बे में से एज ए एमएलए इस क्षेत्र में काम किया है।
लोग लोग आरोप लगा रहे हैं, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ।
नारायण सिंह जी विधायक थे, उनका सारा काम मैं देखता था, ठीक है ना। लेकिन मेरे ऊपर कोई भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है, और अगर मैं भ्रष्टाचार में संलिप्त होता तो 45 वर्षों में मैं भी करोड़पति अरबपति हो गया होता, और मेरे पास भी डाला मोटर होते, खदान होती, लीज होती, क्रेशर होता।
लेकिन मेरे पास कुछ नहीं है भाई साहब, तो मोटरसाइकिल से चलता हूँ, गांव में एक छोटे से मकान में रहता हूँ, ठीक है ना, लेकिन भ्रष्टाचार से मुक्त हूँ। भ्रष्टाचार का आरोप मेरे ऊपर नहीं लगाया जा सकता।
जो कि मैहर में जैसे आपने कहा कि बहुत सारे अधिकारी कर्मचारी जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं और जो स्थानीय लोग हैं, स्थानीय नेता हैं, वो संरक्षण दे रहे हैं, इसको कैसे भ्रष्टाचार से मुक्त कराया जा सकता है?
देखिए, तो जनता ही जब सड़क पर आएगी, जब तक जनता सड़क पर नहीं आएगी इन अधिकारियों के खिलाफ, कर्मचारियों के खिलाफ, तब तक भ्रष्टाचार को नहीं मिटाया जा सकता। इसलिए कि अधिकारी केवल ट्रांसफ़र को डरता है, और ट्रांसफ़र कौन करता है? सरकार करती है, है ना, और बाकी ये किसी को नहीं डरते।
बहुत सारे क्रेशर संचालक हैं, अवैध उत्खनन करने वाले जो खदान माफिया हैं, उनको कहीं ना कहीं कुछ पत्रकारों द्वारा संरक्षण दिया जा रहा है, अधिकारियों द्वारा संरक्षण दिया जा रहा है, तो ऐसे पत्रकारों को ऐसे अधिकारियों के साथ क्या करना चाहिए?
देखिए, पत्रकारों को तो पत्रकारिता तो एक ऐसी चीज़ है कि आप समाज में जो बुराई हो उसे उजागर करिए और निष्पक्ष होकर के पत्रकार को कोई काम करना चाहिए। पत्रकार को कभी किसी, किसी पूर्वाग्रह में ग्रस्त होकर के अगर पत्रकारिता ही चली जाएगी तो फिर समाज को दिशा कौन देगा? मैं तो ये मानता हूं कि पत्रकार लोग बुराई को उजागर करके व्यक्ति को सही मार्ग में चलने के लिए प्रेरित करते हैं, प्रेरणा देते हैं,
इसीलिए उसे चौथा स्तंभ कहा जाता है,
इसीलिए उसे चौथा स्तंभ कहा जाता है। और आप ही अगर भटक जाएंगे रास्ते से तो फिर दूसरा भटकेगा तो उसको क्या कहेंगे आप?
वो भी अपने स्वार्थ के लिए।
<laughs> वो भी अपने स्वार्थ के लिए। इसलिए हमारा निवेदन है सभी पत्रकार बंधुओं से कि निष्पक्षता से आप आप ही बचा सकते हैं।
चूँकि एक मुहिम चलाई जा रही है विश्वनाथ पांडे के द्वारा, विष्णुधर पांडे के द्वारा कि मैहर को भ्रष्टाचार मुक्त बनाना है, वो क्या
मुझे तो बड़ा अच्छा लगा। मैं पढ़ा, जब व्हाट्सएप में पढ़ा, समाचार पत्रों में पढ़ा, तो मुझे इतना अच्छा लगा कि चलिए कम से कम कोई व्यक्ति तो मैहर में इस बात की हिम्मत किया कि भ्रष्टाचार मुक्त मैहर बनाने के लिए हम आगे बढ़ेंगे। इस देश को आज़ाद कराने के लिए जब कांग्रेस की उन्नीस सौ पचासी में बैठक हुई थी तो केवल सत्रह लोग थे, और वह सत्रह लोग अपनी मुहिम को चला करके देश को आज़ाद करा लिए। तो एक मैहर से भ्रष्टाचार मुक्त कराने के लिए मैं तो समझता हूँ विष्णुनाथ पांडे जी कम नहीं है, और रास्ते में और भी कई लोग उनको मिल जाएंगे।
मतलब एक कहावत भी है कि मंजिले की तरफ मैं अकेले चला था, रास्ता मिलता गया, कारवां बनता गया।
जरूर जरूर।
तो ये थे विश्वनाथ तिवारी जी जो सांसद प्रतिनिधि रहे हैं। इन्होंने अपने इन्होंने अपनी राय रखी कि मैहर को हम भ्रष्टाचार मुक्त कैसे करा सकते हैं और इसके लिए नव युवकों को सड़कों पर आना पड़ेगा, अपनी आवाज़ उठानी पड़ेगी। दीपक तिवारी के साथ तनवीर खान, vindhya samachar, मैहर।